गुण बॉर्णिंग फ्रेंड कैसे हैं आप और उमीदे कि आप अच्छे होंगे आज मैं चलूँगा आप लोगों को एसी जगह लेकर जहां आपने सोचा नहीं होगा और यह सर्प्राइस तो था लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि मैं इसे बता दूँ अभी आज हम लोग चलेंगे समस्पूर पक्षी विहार समस्पूर बर्ड सैंक्चुरी जो की रैब रेली में है रैब रेली के सलोन एरिया में है और वहां हम लोग चलेंगे सुना है वहां से बहुत दूर दूर से पक्षी मागरेट करके आते हैं तो चलेंगे और एंजॉय करेंग तो चलते हैं फर अब मैं आपको वहीं मिलूँगा हम लोगों ने रास्ते में गाड़ी रोग दी है और मैं आपको यह दिखा रहा हूँ कि यहां का जो रास्ता है काफी सुनसान है और दूर-दूर तक कोई एक आदमी नहीं दिख रहा है देखिए चारो तरफ का मैं व्यू दिखा रहा हूँ आपको यह पक्षी विहार से पहले कर रास्ता है और यह सतीज खड़ा है जो मेरे साथ चला है देखिए बहुत देर बाद मैंने देखा तो कोई एक आदमी आता हो दिखा यह समस्पुर पक्षी विहार का में गेट है अच्छा कोई यहां डरने ओली बात है क्या तो नहीं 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 यह विसरा एडिया थोड़ा सुंसान रहता है ना वह देखिए दूर से थोड़ा पानी दिख रहा है अच्छा अच्छा पर दिन है निकल लाएंगे चार्दे तक निकल भी दिन है चली हम लोगों न अपनी बाइक भार ही खड़ी कर दी है आती ही हमें यह मिला है एक बैटने की जगह हवा काफी देज चल लए है और सच बताओ तो मुझे जगह बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है मकर दब भी लग रहा है पानी की लहरे ऐसे लगता है कि ऊपर चली आएंगे और यहां का अब खुद जाकर ले सकते हैं यह रैप रिली में है समस्कुर बख्षी विहार तो जो जो विजिटर्स आना चाहते हैं जरूर है बहुत इची रगा है मगर यहां जो पक्षी है हमें मालूम चला है कि यह नुमेंबर से फरवरी तक ही रहते हैं तो अफसूस है कि हम इस पक अब लोग आगे चिलेंगे जाना से इमने चिलेंगे देखिए दोस्तों इतना जिवर्दस नजा रहा है यह अपर इसे लग रहे समतुर गया है अगर पेशने इसे प्रसे आफे शेवटी के लिए बोड यहां पर चोड़ी ब्याती है अग्राय जलकूंभी है और यहां पर पानी है अगर मैं यहां पर रखूं गिरूं अगर तो पर भगवानी बचा सकता कि अधिकी कितना क्लियर पहले है तो दूम पास अधिए और हमें इंस्ट्रिक्शन दिये गए है कि हम लोग ज्यादा पास में नहीं जाएंगे कि अधिया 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 जंगल है इसको जंगल और सुंसान पसंद हो यहां आसकता है साथीस यहाँ हो कि अधिया अधिया देखिया तन पास आके हैं लोग आचुके हैं देखें रहना यार भाई यहाँ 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 हम लोग ने कुछ सेल्फी ली हैं यहाँ हम लोग ने कुछ सेल्फी ली हैं पक्षियों की तलास में हम निकल पड़े हैं बगर अभी तक कोई पक्षी नहीं मिला है जैसा कि पहले ही उनलोगों ने बता दिया था मुझे मगर कोई बात नहीं जंगल तो मुझे पसंद दिये तो जिन जिन वेवर्स को जंगल पसंद है उनके लिए तो बेस्ट है परिशान होने की बात नहीं है मैं दोबारा फिराओंगा नॉमबर या दिसमबर में आप लोगों को पक्षी ने दिखाओंगा सुनाएं यहां पर अस्टेलिया से भी माइग्रेट करके पक्षी आते हैं मगर मुझे क्या पता था कि इस समय नहीं मिलेंगे यह जीचा पृट्ध है आप लोगों को दिखना है और आप लोगों को इसमें सीड़िया बनी है लोहे की कि अथर नहीं है दिखाता हूं ओब लोगों का इस muchís amen कि इतो लिखा है तोड़ी दिर मैं सारस से सीखें साथ नहीं भाना इंसानों से सीखें धोखा नहीं भाना और देखें मैं चड़ चुका हूँ अब देखें आप ऊपर से मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और आप लोगों को पूरा 360 पर दिखांगा इतनी लेंड पड़ी है अगर यहां पर गॉवर्मेंट सही से काम करें तो यह अपना डिजनी लेंड बन सकता है मंगर अपसूस यहां की गॉवर्मेंट इस बारे में भी सोच नहीं रही है यूपी में इतना अच्छा टूरिश प्लेस बनाया जा सकता है इसे कि जिसके कोई जवाब नहीं मगर आप देखी रहें कोई काम नहीं है यहां पर सरकान ने पता नहीं को ध्यान ने दिया बहुत अच्छी जगा हो सकती है जखेंग руки काम sorry लेक थी और इस तरवी लेख गुद्वाली लेक और यूए लेक डोनों को देखिव और यह वाली लेक दो लानुव देख जा रहा विसी मुजिक बहुत अच्छा लगा। पानी को देख के मज़ा राता है पानी के लहरें और पानी की अवाज साफ शुनाए रहे रहे हैं आगे मैं आपको और पास जाएके क्लीर दिखाऊंगा अजए पानी के लाज मेरा थोड़ा है कि अफरें के लाज दिखाऊंगा थे लाज शुनाएंगा और अजए बद्द एक लाज़्ाया है लेकि अगी नहीं कि मैरा थोड़ा सप्राइब को अख लेकिम मेरा काम च पूरा हो जाता है इस दिर नहीं है तो तो तिर नहीं है कि अच्छे सब्सक्राइब जिए बनी इस अच्छे लगा रहे हैं यह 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 है तो यह कुछ लिखा है जूम कर दिखा रहा है और यह यह लिखाया आई यह सारसी के साथ निभाना तो बक्षी तो बस टोते हैं सानों से हम लोग यहां साम तक रुखने वाले हैं क्योंकि शाम को बहुत अच्छा व्यू आएगा अब हम लोग एक और जगा मिल गए हैं शहने के लिए उपर उपर जाके करेंगे और बेस्ट वी दिखेंगे आप लोग और दोस्तों सही बता हूं तो इतना मजा रहा है इतनी तेज हवा चल लेए कि मेरे पुरे बाल ही उड़ दाएंगे भी आप देखेंगे वीडियो में मुझे पता है ना बाल उड़ दाए हैं वाओ ब्यूटिफुल साइट इतना सुंसान जगा है कि यहां फैमिली मुझे अपर तक नहीं मिली है सिर्फ लड़के ही मिल रहा है जो देखने आ रहे हैं हम मैं मेरे दोस्तियस है मेरे साथ मतलब पहले मैंने सोचे कि मैं खुदा कि देखो फैमिली लाने लाइक तो नहीं है थोड़ा सा डर है रास्ते म काफी सुंसान एरिया है मगर जवर्दस भी हो है दोस्तों कि अच्चों से घ्रप लाग। कि अच्चों से बहा हुत रहा है जा कि अच्चों साज़ कि रहा है था। कि दर देखा हुआ है जिसके भी बड़े बाल है थोड़े वो बचेंगे नहीं है आपर मेलेव मी फ्रेंड बहुत ज्यादा हवा चल ले हैं बहुत जोरों की हवा चल ले है आप देखें माय की बरबर के वाज आ रही होगी यह सीन देखते तो लग रहा है करन अरजुन मुवी अकर देखा होगा आपने तो वहां गाउं का एक सीन था इस तरह कुछ-कुछ पंधन तो प्यार का पंधन है जाला नहीं हो गया आपने आपने श्लो मुल्सम में रिकॉर्डिंग की है शायद आप लों को पसंद आए आपका मन जरूरी स्टेबल हो जागा थोड़ी देरिस को देख कर इसमें दोनों में किसकी चाल ज्यादा अच्छी लग रही है आपनों गाहूं सतीस की या फिर इन महतरमा की है पूल जी करना अहां से लोटा है और लोटा डाम यह फिर मिला मुझे और यह आप देख रहे हैं यह तस्वीर किसकी बनी हुए है यह है सिथार्थ वगवान कौतम बोते की जब एक सारस को तीर लग जाता है तो वह उसका घाव साफ करते हैं गाइस इसी नजारे के लिए हमने बने काफी देर वेट किया आप मुझे यह व्यू मिल रहा है तो इसको सूट करने के बाद ही हमको गाइस लगए है जिस पक्षी के मैंने इमेज लगाई है शायद यह यह पक्षियां पर देरा है अब हम लोग वापस आ रहे हैं आप बताएए आपको कैसा लगा यह व्यू यह जगा है अले रुको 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 और यह नील गाय है और उसके नीचे सारस मुझे बहुत पसंद है अनिमल्स और मेरा एक चैनल था जिसमें मैं काम करता था लेकिन वह कौपी रड़ स्ट्रेक आने की वज़ए से बंद हो गया खेर आप बताएए आपको वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा हो तो लाइक शेर सब्सक्राइब क करेंगे तो मुझे कुछ राहन मिलेगा और देखी कितनी गंदी सड़क बनी है अपसे मिलते हैं घर में और वहां पर आपको एक शायर भी सुनागा तो फ्रेंड्स हम लोग अब आ चुके हैं घर स्ट्री हम लोग नहीं मैं आ चुका हूं गर और hope you guys have enjoyed bird sanctuary next time I will show you birds your लेकिन क्या कर सकते हैं मुझे अगना पता नहीं था कि इस बार नहीं मिलेंगे बख्षी वोड़े बट पच्ची तो मिले ही हैं शिली कोई बात नहीं मुझे तो अच्छा लगा आप बताएए कमेंड में आपको अच्छा लगा या नहीं और अगली बार भी हम लोग कहीं जाएंगे ही कहां जाएंगे यह मैं आपको भी नहीं बता सकता वो सर्प्राइज है आपके लिए मगर मुझे अपसोस इस बात का है कि वहां पर गौर्मेंट अगर ध्यान दे दे तो वो जगह बहुत ही अच्छी हो सकती है अच्छी टूरिस प्लेस बन सकती है और अच्छ स्थानी लोग बता रहते कि पैसा आता है लेकिन वहां के अधिकारी ध्यान देता है यह कागज पर काम हो जाता है पेपर वर्क करके यह कर देते हैं फूरा कंप्लेट लेकिन असलियत में नहीं करते हैं नहीं करते हैं तो चलिए छोड़े हम लोग यह सब और नेक्स टाइम हम लोग फिर कहीं चलेंगे अच्छी जग है कुछ सर्प्राइज है आपके लिए जो कि नेक्स्ट वीडियो के लिए बचा के रखा है मैंने और अब हम लोग का ये शेर टाइम है तो अब मैं आपको एक शेर सुनाऊंगा तो आप लोग बता नहीं है कमेंड में कैसा लग रह है वो तो हमेशा रहेगी मगर अभी आप लोग को थोड़ा ज्यादा ध्यान देना होगा अपने दोस्तों को शेर करें मेरे चानल और मैं आपको ऐसी ही अच्छी अच्छी जगा दिखाता रहूंगा तो शेर सुरू करें ठीक है इस साथ कि प्यार दिलों का मेला है ध्यान स प्यार दिलों का मेला है मेले में ये दिल अकेला है और मेले में जलेबी का ठेला है आप लोग ने जलेबी खाई होंगी मेले में सबी ने तो नहीं लेकिन अल्मोर्स जादता लोगों ने खाई होंगी तो प्यार दिलों का मेला है मेले में ये दिल अकेला है और मेले में जल उसके भाई ने मुझे कसके हुला है एक दम इनोने वक्त बदल दिया, ज़िभाद बदल दिया, जिन्दगी बदल दी Oh bhai मारो मुझे मारो मारो मुझे मारो समद रहे समद रहे हमा तो बस खतम खतम अब इस भीडियो में चैनल लाइक श्यर सब्सक्राइब जरूर करें बाई गाइस